नमस्कार, आप देख रहे हैं बिजनेस टुडे बाजार। मैं हूं हर्ष शर्मा। एक बार फिर आपके सामने हम लोग हाजिर हैं। तो कल हमने बाजार में गिरावट के बीच मॉर्गन स्टैनली कैपिटल इंटरनेशनल की रीस्ट्रक्चरिंग की खबर हमने दिखाई थी। आपको बताया था कि कौन-कौन से संभावित ऐसी कंपनियां, stocks हैं जो कि इस MSCI इंडेक्स में शामिल हो सकती हैं और इसके ऊपर अब बहुत अच्छा रिस्पांस मिला, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अब इस खबर को पुष्टि करने का वक्त आ गया जो हमने बताई थी खबरें आपको, उसके ऊपर कौन-कौन से ऐसे stocks हैं जो इसमें शामिल होने जा रहे हैं इस इंडेक्स में, कौन से स्मॉल कैप हैं जिसकी एंट्री होगी, कौन सी सरकारी कंपनी है, किन का वेटेज बढ़ेगा और कौन से बाहर होंगे। तो तमाम जानकारियां लेकर मैं आपके सामने हाजिर हूं। अब बस आपको करना क्या है, बिजनेस टुडे बाजार को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। तो देखिए, MSCI ने फरवरी 2024 के लिए रीस्ट्रक्चरिंग का जो ऐलान किया है उसमें कौन-कौन से stocks हैं और कौन-कौन से जो बड़े बदलाव किए गए हैं उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो सबसे पहले कौन-कौन से स्टॉक शामिल किए गए हैं, तो MSCI India standard index में NMDC, GMR airport infra, union bank, भेल और PNB को शामिल किया गया। किसको शामिल किया गया, मैं रिपीट कर रहा हूँ यहाँ पे। देखिए, इस इंडेक्स में NMDC, GMR airport infra, union bank, भेल और PNB को शामिल किया गया, यानी कि इसमें सरकारी का साफ तौर पे कंपनियों का नाम शामिल है। वहीं स्मॉल कैप की बात की जाए तो ग्लोबल इंडेक्स प्रोवाइडर ने 27 नए stocks को स्मॉल कैप इंडेक्स में शामिल किया है, जबकि 6 stocks ऐसे हैं जिनको हटाया गया है। जी हाँ, 27 नए जो स्मॉल कैप जो stocks हैं उनको इसमें शामिल किया गया। जैसे कि आप जानते हैं कि जो एनालिस्ट थे उन्होंने MSCI India standard index में सरकारी कंपनियों के शामिल होने की अनुमान जताया था और वो स्थिति आपके सामने है। लेकिन हाँ, GMR airport का इसमें शामिल होना ये एक सरप्राइजिंग मूव है। अब स्मॉल कैप की बात करते हैं, स्मॉल कैप इंडेक्स में शामिल किए जाने वाले कौन से stocks हैं उनकी लिस्ट आप जान लीजिए। इसमें health care global, Hemisphere, Honasa consumer, Mamaearth जिसे कहते हैं, IIFL securities, Indian renewable energy, ITD cementation, J Kumar infra projects हो गए, JP associates हो गया, जुपिटर लाइफ हो गया, केसोराम इंडस्ट्रीज हो गया, KPI global हो गया, MSTC हो गया, नेटवेब टेक्नोलॉजीज हो गया, पेसालो डिजिटल हो गया, रतन इंडिया पावर हो गया, संदूर मैग्नीज हो गया और SBFC finance का नाम शामिल है। इसके अलावा कुछ और नाम भी है जिसके बारे में आप जान लीजिए। यहाँ पे बालमेर लॉरी हो गया, बैंको प्रोडक्ट्स हो गया, सीलो वर्ल्ड हो गया, साइंट DLM, DB reality, यहाँ पे इसके अलावा धनुका एग्री हो गया। तो ये जो इंडेक्स जो stocks हैं ये स्मॉल कैप इंडेक्स में शामिल किए गए हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ों को आपके बारे में ज़रूर जान लीजिए। बारबेक्यू नेशन हो गया, यहाँ पर बारबेक्यू नेशन हो गया, प्रेस्टीज स्टेट हो गया, RVNL और टोरेंट पावर को इस इंडेक्स से हटाया गया है। कौन कौन से stocks को हटाया गया एक बार मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर बारबेक्यू नेशन हो गया, यहाँ पे प्रेस्टीज स्टेट्स हो गया, RVNL और टोरेंट पावर को इस इंडेक्स से हटाया गया है। अब यहाँ पे कुछ ऐसे stocks भी हैं जिनका वेटेज बढ़ाया गया है। तो कौन से हैं जिनका इंडेक्स में वेटेज बढ़ाया गया है? जोमेटो, जोमेटो के अच्छे नंबर्स आए, उसका दो दिन से बाजार में हमने देखी रहे हैं तेज़ी देखने को मिल रही है स्टॉक को लेकर। DLF, M R F, Hindalco industries, InterGlobe aviation, doctor Reddy labs हो गए, Hero MotoCorp, H D F C, A M C, Lupin यहाँ पर, और साथ ही बंधन बैंक के वेटेज को भी यहाँ पे बढ़ाया गया। घरेलू brokerage firm Nuvama alternative quantitative research की इस तरफ से एक रिपोर्ट आई थी जो भी हमने आपको बताई थी। उनका साफ तौर पे कहना है कि उनतीस फरवरी 2024 को फंड्स और ई टी एफ्स में इन रिस्ट्रक्चरिंग के हिसाब से एडजस्टमेंट की वजह से करीब 1.2 अरब डॉलर का एफ I S passive inflow देखने को मिलेगा, यानी कि पैसा विदेशी निवेशकों के जरिए 1.2 अरब डॉलर का भारतीय बाजार में आ सकता है। तो ये पूरी रिपोर्ट थी जो हमने आपके सामने साझा करी। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ पर कि M S C I emerging market index में भारत की हिस्सेदारी 17.9 प्रतिशत है और फरवरी में ये बदलाव के बाद अब ये बढ़कर 18.2 प्रतिशत तक पहुंच जाएगी, यानी इसका लेवल जो है और बढ़ जाएगा। तो ये कैसी लगी रिपोर्ट हमें ज़रूर बताइएगा। बिजनेस टुडे बाजार के साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।